नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। तो जो आज का हमारा टॉपिक होने वाला है वो है Company Creation. तो अभी तक जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए, जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी से जल्दी आ जाए और आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक, हमारे साथ बने रहिए अंत तक। तो जो आज का हमारा टॉपिक है वो है Company Creation. तो हम स्टार्ट करते हैं टेली सॉफ्टवेयर। जैसा कि आपने हमारे पिछले वीडियो में देखा था Tally Prime सॉफ्टवेयर का इंट्रो, तो जिसने भी अभी तक हमारा वो वीडियो नहीं देखा वो अभी जाके देख सकते हैं। तो हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं Company Creation. तो हम ओपन करते हैं Tally software. Tally software open करते ही इस पूरे इंटरफेस के बारे में हमने हमारे पिछले वीडियो में बता चुके हैं। तो हम आज सीखेंगे डायरेक्ट Company Creation. तो ये रहा हमारा company का ऑप्शन, इसको ओपन करते हैं ऑल्ट प्लस के और स्टार्टिंग में आता है क्रिएट, इस पे आके एंटर। एंटर करते ही हमारे पास ये वाली screen आती है। इस screen का नाम होता है Company Creation. सबसे पहले आता है company डेटा पाथ। इससे क्या पता चलता है कि जो भी हम company create करेंगे वो कहाँ पे सेव होगी, किस लोकेशन पे सेव होगी, उसकी डिटेल यहाँ पे आती है। ये रहा C drive, user folder, public folder, Tally Prime और डेटा। यहाँ पे हमारा डेटा सेव होता है जो भी हम company create करेंगे। इसके बाद आता है company name. तो जो भी हमारी company का नाम है वो अपन यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद एंटर, मेलिंग नेम ये ऑटोमेटिक ले लेता है company name से। इसके बाद एंटर से नीचे आते हैं एड्रेस। अब यहाँ पे एड्रेस हमें मेंशन करना है, जहाँ पे हमारी company है वहाँ का एड्रेस हमें यहाँ पे मेंशन करना है। कई कंपनियाँ होती हैं उनका एड्रेस छोटा होता है तो वो एक लाइन में आ जाता है, कई कंपनियों का एड्रेस बड़ा होता है तो वो उनके लिए एक दो लाइनें चाहिए होती है, तो एंटर करोगे तो नेक्स्ट लाइन पे आ जाते हैं अपन। इसके बाद एड्रेस अपना फिनिश हो गया तो एंटर। state, अब ये पूछेगा कि आपकी company किस state में है, तो यहाँ से लिस्ट आ जाती है सारे state की। अगर हम यहाँ से एक एक देखेंगे state तो हमें टाइम लगेगा, तो हम क्या प्रेस करेंगे आर। तो जैसे ही आर प्रेस करोगे तो यहाँ पे बता देगा राजस्थान। तो जिस भी आपकी state में company है उसका स्टार्टिंग का लेटर टाइप कर देना। इसके बाद आता है pin code. जहाँ पे भी अपनी company वहाँ का pin code सिक्स डिजिट का होता है तो वो अपन मेंशन करेंगे। टेलीफोन नंबर, landline number वो सेवन डिजिट के होते हैं। अगर company यूज़ करती है तो मेंशन करेंगे अपन, अगर यूज़ नहीं करती तो ब्लैंक छोड़ सकते हो। mobile number में जो भी company के mobile number है वो आ जाएंगे।
तो यहाँ पे हमने मेंशन कर दिए। फैक्स, अब फैक्स चलती नहीं है, फैक्स की जगह आ गए मेल। तो यहाँ पे company की जो भी मेल आईडी है वो अपन यहाँ पे मेंशन कर देंगे, जी मेल डॉट कॉम। वेबसाइट, अब वेबसाइट क्या होती है, अगर company की वेबसाइट है गूगल पे तो यहाँ पे मेंशन करेंगे, अगर नहीं है तो ब्लैंक भी छोड़ सकते हो। तो स्टार्ट होती है डब्ल्यू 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 डॉट जिस भी नाम से है वो और डॉट कॉम। इसके बाद आता है financial year beginning from, मतलब financial year क्या होता है, एक साल का, हर एक अप्रैल से स्टार्ट होके नेक्स्ट ईयर की इकतीस मार्च को एंड हो जाता है। तो इसमें पूछता है सिर्फ अपन को स्टार्टिंग की डेट लेनी है financial year की। तो अभी जो financial year चल रहा है वो है एक अप्रैल दो हज़ार तेईस। एंटर। बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम, आपने company के अकाउंट मेंटेन करना कब से स्टार्ट किया वो डेट आती है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप कुछ भी डेट ले सकते हो जब से आपने company स्टार्ट की, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, जो भी। इसके बाद एंटर। बेस करेंसी सिंबल में आता है अपना रुपीज़ का साइन, फॉर्मल नेम रुपीज़ का होता है I N R. Enter enter, accept कराना है। इसके बाद एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे आता है company के configuration. अब यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन है अपने पास, तो अपन को अभी स्टार्टिंग में अकाउंटिंग के दो ऑप्शन यस रखने हैं और Inventory के भी दो ऑप्शन यस रखने हैं। इसके अलावा जो भी ऑप्शन यस है उनको अपन नो करेंगे। अभी अपन नो ये इसलिए करेंगे, अगर आप इसको यस करोगे तो आपके सामने एडिशनल ऑप्शन आ जाएंगे जो अपन को समझ आएंगे नहीं। तो जैसे जैसे इनका टॉपिक आता है तब अपन इनको यस करेंगे। तो अभी फ़िलहाल इन सबको नो रहने दो। एंटर एंटर, एक्सेप्ट करो, एंटर। तो ये अपनी company create हो जाएगी। जैसा अपन ने पिछले वीडियो में सीखा था कि जो भी अपन company create करेंगे वो कहाँ पे शो होती है, नेम ऑफ company. तो ये रहा अपनी company का नाम। तो कैसा लगा आज का वीडियो आपको, धन्यवाद। लाइक कमेंट एंड शेयर कर दीजिए।